प्रॉब्लम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं किस्मत कनेक्शन और मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे हनुमान जी की कृपा से जीवन की किसी भी बाधा को दूर किया जा सकता है और आपको ये जानकर बड़ा अश्चर होगा कि हनुमान जी की कृपा से आप अपने स्वास्थ को बेहतर कर सकते हैं और स्वास्थ की बड़ी से बड़ी समस्याओं को दूर कर सकते हैं हनुमान जी की एक स्तुती, हनुमान बाहुक अगर आप इसका पाठ करते हैं नियम पुरुवक इसका प्रियोग करते हैं तो आप अपने स्वास्त को बेहतर कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं ये आज के कारिक्रम में आपको बताएंगे बात करेंगे 12 राशियों के दैनिक राशी फल की कारिक्रम के अंत में आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भब में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सकसिस मंत्र में तो चलिए कारिक्रम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जान लेते हैं पंचान दिनांक 19 जुलाई 2023 दिन बुद्धवार तिथी है अधिक श्रावण शुक्ल पक्ष की द्वितिया तिथी नक्षत्र है पुष्य नक्षत्र प्रातह काल साथ बचके अंठावन मिनट तक चंद्रमा करक राशी में संचरण कर रहे हैं राहु काल का समय दोपहर 12 बजे से 1 बचकर 30 मिनट तक उत्तर दिशा की तरफ यात्रा करने की मना ही है लेकिन अगर यात्रा करना जरूरी है मजबूरी है तो जरासी हरी सौफ खाकर और भगवान का समर्ण करके यात्रा करेंगे तो मुश्किल से बचे रहेंगे अब जान लेते हैं 19 जुलाई 2023 दिन बुद्धवार को प्रातह काल 5 बचकर 30 मिनट पर ग्रहों की स्थिती क्या है सूर्य बुद्ध और चंद्रमा विद्यमान हैं करकराशी में शुक्र और मंगल विद्यमान हैं सिंग राशी में केतु विद्यमान हैं तुला राशी में शनी विद्यमान हैं कुम्भ राशी में ब्रिहस्पती और राहु विद्यमान हैं मेश राशी में ग्रहों की इसी इस्थिती के आधार पर हम जानेंगे कि आपका दैनिक राशीफल कैसा रहने वाला है अपने विशे पर आ जाते हैं सबसे पहले ये जानते हैं कि स्वास्त की समस्याओं से छुटकारा दिलाने में स्वास्त की समस्याओं को दूर करने में हनुमान जी की पूजा से कैसे लाब हो सकता है देखिए हनुमान जी भक्ति और शक्ति के अद्भुत प्रतीक है जब बात होती है भक्ति की तो हनुमान जी की बराबरी उस भक्ति में कोई नहीं कर सकता ये सरल भक्ती और प्रेम से शीगर प्रसन्न होते हैं और हनुमान जी ने ही लक्षमन के प्राणों की रक्षा की थी इसलिए हनुमान जी को लक्षमन प्राण दाता भी कहा जाता है हनुमान जी के बहुत सारे विशेश मंत्र हैं और विशेश इस्तुतियां हैं जिनके पाठ से आपका स्वास्थ बहतर हो सकता है आपको स्वास्थ का लाब हो सकता है हनुमान जी की तमाम इस्तुतियों में तमाम मंत्रों में अगर विशेश तरीके से हनुमान बाहुक का पाठ किया जाए तो हर बीमारी में सुधार हो सकता है यानि अगर आप स्वास्त की समस्याओं से परेशान है और अगर आप नियम पूरुवक हनुमान बाहुक का पाठ करें तो आप स्वास्त की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं हनुमान बाहुक कैसी इस्तुती है? इसकी महिमा क्या है ये जानेंगे लेकिन आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भब में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सक्सेस मंत्र में अब जान लेते हैं मेश, व्रिशब, मिथुन और करक राशी के लोगों का दैनिक राशी फल मेश राशी स्वास्त में समस्या हो सकती है बेवज़ा की चिंता हो सकती है कीमती चीज अगर संभाल कर रखें तो आपके लिए बेहतर होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा व्रिशब राशी आर्थिक लाब के योग बन रहे हैं थोड़ी व्यस्तता आपकी बढ़ी रहेगी पारिवारिक समस्या आपकी हल होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा मिथुन राशी मानसिक तनाव से छुटकारा मिलेगा आर्थिक स्थिती अच्छी रहेगी करियर में सफलता मिलेगी भग्मान गडेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा करकराशी रुके हुए काम इस समय प्रियास करने पर पूरे होंगे चिन्ताओं से आपको राहत मिलेगी स्वास्थ आपका अच्छा बना रहेगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान करने तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा अब ये जानते हैं कि हनुमान बाहुक जो हनुमान जी की स्तुती है ये दरसल है क्या और इसकी महिमा क्या है देखिए हनुमान बाहुक गोस्वामी तुलसी दास जी के द्वारा लिखी गई एक स्तुती है जब कलियूग का प्रकोप आया उनके ऊपर तो तुलसी दास जी को कलियूग के प्रकोप से पीडा हुई शरीर में तब उस पीडा को शांत करने के लिए उन्होंने हनुमान बाहुक की रचना की ऐसा माना जाता है कि अगर स्वास्त की कोई समस्या है और आप प्रेम से हनुमान बाहुक का पाठ करते हैं तो स्वास्त की समस्याओं के लिए इसका पाठ अमोग है, इसका पाठ अचूक है अगर आपको शरीर में या कहीं भी दर्द की शिकायत है, पेन की समस्या है तो हनुमान बाहुक के पाठ से जल्दी लाब होता है, दर्द दूर होता है अगर आपको कोई ऐसी बीमारी हो गई है, जिसमें रोग का कारण समझ में नहीं आ रहा है और आप हनुमान बाहुक का पाठ करते हैं, तो हनुमान बाहुक आपके रोगों का नाश कर देता है दर्द की समस्या के मामले में हनुमान बाहुक का नियम पुर्वक पाठ करने से लाब होता है और इसके अलावा अगर कोई अज्यात बाधा है जीवन में कोई ऐसी बीमारी हो गई है जिससे ठीक होने का रास्ता नहीं मिल पा रहा है और आप हनुमान बाहुक का पाठ करते हैं तो हनुमान जी की कृपा से वो बीमारी आपकी दूर होती है और अगर कोई व्यक्ति नियमित रूप से हनुमान बाहुक का पाठ करता है तो सामान्यतह वो स्वास्त की समस्याओं से बचा रहता है हनुमान बाहुक का पाठ करेंगे कैसे इसकी विधी क्या होगी इस पर बात करेंगे लेकिन आपको याद दिला दें कि कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भब में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सक्सेस मंत्र में अब जान लेते हैं सिंघ, कन्या तुला और व्रिष्चिक राशी का दैनिक राशी फल सिंघ राशी व्यर्थ की दोड़ भाग हो सकती है चोट चपेट से इस समय बचाव करें महत्वपूर्ण काम इस समय टाल देना बेहतर होगा किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा कन्याराशी धन लाब के योग बन रहे हैं पारिवारिक समस्या आपकी हल होगी संतान पक्ष की चिंता समाप्त होगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा तुलाराशी करियर में आपको सफलता मिलेगी धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं अगर अविवाहित हैं तो विवाह आपका तै हो सकता है खाने पीने की वस्तुका अगर दान कर दें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा व्रिश्चिक राशी सिक्षा में सफलता मिलेगी संपत्ति का लाब भी हो सकता है मानसिक चिन्ता समाप्त होगी भगवान गणेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी जादा बेहतर होगा अब ये जानते हैं कि हनुमान बाहुक का पाठ करने की विधी क्या है तरीका क्या है हनुमान जी का एक चित्र स्थापित करें जिसमें हनुमान जी आशिरवाद दे रहे हो आशिरवाद की मुद्रा में उनकी एक प्रतिकृती स्थापित करें और हनुमान जी के साथ भगवान राम का चित्र या उनकी मूर्ती भी स्थापित करें उनके सामने घी का एक दीपक जलाएं और एक पात्र में सामने एक लोटे में गिलास में या कटोरी में शुद्ध जल भर के साफ जल भर करके रखें पहले श्री राम की स्तुती करें पहले भगवान राम को प्रणाम करें उनका ध्यान करें फिर हनुमान जी का ध्यान करें इसके बाद हनुमान बाहुक का पाठ करें और पाठ के पांच मिनट के बाद रोगी को थोड़ा सा जल पिला दें अगर आप खुद ही रोगी हैं अपने लिए ही कर रहे हैं तो थोड़ा सा जल पी लें और बाकी बचा हुआ जल शरीर में जहां जहां दिक्कत है आपको जहां जहां आपको रोग है रोग ग्रस्त हिस्से पर बाकी जल को लगाएं ये प्रियोग लंबे समय तक करें अगर आप किसी दूसरे के लिए ये प्रियोग कर रहे हैं तो आप उसे जल पिलाईएगा और उसके शरीर में जहां जहां दिक्कत है वहां वहां जल लगाईएगा बाकी जल पौधे में डाल दीजिएगा और अगर आप खुद ही रोगी हैं अपने लिए ही कर रहे हैं तो आप थोड़ा सा जल स्वैम पिलें और अपने शरीर के रोग ग्रस्त हिस्सों पर उस जल को लगाएं और बाकी जल पौधे में डाल दें ये प्रियोग आप रोज सुबह करते जाएए लंबे समय तक लगभग 15 दिनों में इस प्रियोग का पौजिटिव परिणाम अच्छा फल आपको निश्चित रूप से मिलना शुरू हो जाएगा देखिए हनुमान बाहुक हो सकता है आपको पढ़ने में कठिन लगे तो आपको हनुमान चालिसा की एक पंग्ती बताते हैं इस पंग्ती को आप मंत्र की तरह अगर सुबह शाम पढ़ें तो निश्चित रूप से इस पंग्ती का जब करने से भी आपका स्वास्थ बहतर ह पंग्ती होगी नासे रोग हरे सब पीरा जपत निरंतर हनुमत बीरा इस पंग्ती को अगर मंत्र की तरह सुबह शाम 108 बार पढ़ा जाए तो रोगों से दर्द से बीमारियों से छुटकारा जल्दी मिल जाता है और इसके अलामा रोग दूर करने का हनुमान जी का एक विशेश मंत्र भी है ओम लक्षमन प्राण दात्रे नमहा ओम लक्षमन प्राण दात्रे नमहा इस मंत्र का भी अगर आप सुबह शाम जप करें तो हनुमान जी की कृपा से आपके स् की समस्याओं में सुधार जल्दी होगा कारिक्रम के अंत में हम आपको बताएंगे स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भब में और देंगे सफलता का एक विशेश उपाए सक्सेस मंत्र में अब जान लेते हैं धनू, मकर, कुम्भ और मीन राशी के लोगों का डैनिक राशी फल धनू राशी स्वास्त का ध्यान रखें परिवार में विवादों से बचाव करें जल्दबाजी में कोई भी निर्ड़े इस समय ना लें किसी निर्धन व्यक्ति को अगर हरे फल का दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा मकर राशी, स्वास्त के मामले में आपके सुधार होगा करियर की बाधाएं आपकी दूर होगी परिवार में कोई शुभकार ये इस समय होगा खाने पीने की वस्तुका अगर आप दान कर दें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा कुम्भराशी, रुके हुए काम आपके पूरे होंगे धन लाब के योग आपके लिए बन रहे हैं हाना की काम का प्रेशर रहेगा, काम की अधिकता रहेगी किसी निर्धन व्यक्ति को अगर धन का दान कर दें आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा मीन राशी सिक्षा में सफलता मिलेगी करियर में लाब के योग बन रहे हैं रुके हुए तमाम काम आपके पूरे होंगे भगवान गडेश की अगर आप उपासना करें तो आपका दिन और भी ज़्यादा बेहतर होगा ये तो रहा बारा राशी के लोगों के लिए दैनिक राशी फल अब जान लेते हैं स्वस्त रहने के सरल उपाए निरोगी भग में अगर आपके शरीर में दर्द हो रहा हो तो जिस समय दर्द हो रहा हो एक गिलास गुनगुने पानी में एक चमच शहट डाल करके मिला लें और इसे घूंट घूंट करके पी जाएं आपको दर्द की समस्या से ततकाल छुटकारा मिलना शुरू हो जाएगा अब जान लेते हैं 19 जुलाई 2023 दिन बुद्धवार का सकसिस मंत्र क्या है दिनांक 19 जुलाई बुद्धवार को प्रातह काल भगवान गणेश को दूरवा अरपित करियेगा और घर से निकलते समय उसमें से थोड़ी सी दूरवा थोड़ी सी दूब घास उसी में से अपने पास रख लीजियेगा दिन भर के कारियों में आपको निश्चित रूप से सफलता की प्राप्ती होगी तो आपका दिन शुब हो मंगल में हो इसी कामना के साथ मुझे दीजिये इजाजत एस्टो तक एप पर आपको मिलेगा भविश्य से जुड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए एस्टो तक एप और चुटकी में जुड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से